अगर किया होता तो बारा बम दमा के बच जाते मानेवर यह आतंकवादी जो गोशिद करने की प्रक्रिया है इसमें बहुत सारी सावधानिया रखी गई है कि इसका उप्योग दूरुप्योग नहों वारंतु उप्योग हो इसके लिए हम भी देखकर आए मानेवर मैं मानता हूँ कि यह जमना आ गया है कि एक के बाद एक संस्था बदलने वाले ज्रक्तियों को आतंकवादी गोशिद करकर दुनिया के सामने उनको खुला करने की उजाकर करने की जरूरत है इसलिए मैं प्रावदान लेकर माननी वर संदन के सामने आया हूँ धारा पचीछ को मनीजी ने बड़े जोर सोर से उस पर विरोत किया धारा पचीछ मनीजी हम लेकर नहीं आये मैं धारा पचीछ में सिर्फ संसोधन लेकर आया हूँ और उसके लिए दो-तिन बेजिक इस्यू उठाए गया अलग-अलग सदस्यों से, एक तो फेडरल स्रक्चर का इस्यू उठाए गया, एक इस्यू धारापचीज, कैसे किसी की व्यक्ति की प्रोपर्टी एटेज कर सकती है, हसनान साब ने का कूर्थ करने की बात नहीं, बाद में पुलिस कॉट के सामने जाएगी, जब कॉट मानेवर परमिसन देगा, तब इसकी कुर्की होगी, तो कुर्की के लिए पुलिस को हमने अधिकार नहीं दिया है, ना किसी डीजी को दिया है, अब फेडरल स्रक्चर का सवाल आ है, मानेवर इसमें हमने एनाईये के बीजी को उसी केसों में ये अधिकार दिया है, जो केस एनाईये जांच करता है, और कोई केस में दिया है, जो स्टेट पुलिस ये लगाना चाती है, और जांच करना चाती है, इसका तो जबति का अधिकार स्टेट पुलिस के पास में है, और एनाईये के अंदर ये जो सरकार लेकर आयी थी अगर फैडरल स्क्षर का भंग हुआ है तो यूप ये की सरकार के समझे में मुंगा मैं मानता हुआ हुआ था हूं मैं आज भी कहता हूं यूप ये सरकार ने कर आये फिर भी मैं मानता हूं थी मगर जो लेजिस्लेशन बनाने वाले थी उसे उनको क्या अधिकार है आज वो लेजिस्लेशन पर सवाल खड़ा करने का जो उनकी सरकार लेकर आई मानेवर आतंकवाद के मुद्दों पर पार्टी की विचादाराओं से उपर उठना चाहिए ऐसा मेरा मानना है और पती एक को तीजर और एटेजमेंट के जो अधिकार है मानेवर को किसी भी प्रकार से कौपरेटिव फेडरलिजम को नहीं तोड़ते हैं सन्मानिय सदस्या महुआ जी ने भी इस सूठाय दा मैं इसके लिए इसको ठोड़ा एक्स्प्लेंग करना सकता हूं मानेवर एक मुद्दा आया कि पी आई को अधिकार देने से जांच डिटोरियेट होगी मैं यहां सदन के सामने बहुत विनम्रता के साथ रखना चाहता हूं कि ए एक विशिष्ट कार्यबल आतंकवाद के सामने लड़ने के लिए स्पिस्यलाइज ट्रेनिंग लिया हुआ कार्यबल यह पोलिस्टेशन नहीं है इसके अंदर एक एड़िस्टेटिव हेरार्की तैकी है रिव्यू की व्यावस्ता करी है जो जांच होती है उसको एस्पी लेवल पर रिव्यू किया जाता है डी आईजी लेवल पर रिव्यू किया जाता है आईजी लेवल पर रिव्यू किया जाता है अंतर तो ग यहां जो दिक्कत है मैं बताना चाहता हूं और एसीफ हम एनाईये के लिए कर रहे हैं साधा मतलब राज्य की पूलिस जब जाच करेगी तब हमने जो एस्पी का प्रावदान ने उसको एज़िटीज रखा है मनेवर एनाईये का कारेश सित्र पूरा देश है पूरे देश के कई अदालतों में याद लगवग धाईसों से जादा केस बिखरे पड़े हैं और एस्पी इनके पास पचीस हैं साध पचीस से भी कम है जब केस चलने नहीं पाते हैं निहायत जरूरी है कि पी आई को यह दिकार दे यह पी आई वी को ट्रेनिंग करने का काम एनाईये की स्थापना 2008 से लेकर 2019 तक 11 साल के अंदर ढंक से कर दिया गया है एडमिस्टिटीव हैरार्की को अच्छे तरीके से प्रस्ताफित किया गया है और मोनेट मेरी तो सभाश में नहीं अलया हो सकता है प्लार इसमें किसी को क्या विरोध होसक्ता है या डाइलीट कर दिया रफार या यएक और कहना ये सवाल उठाया गया कि दिनों तक पेशी नहीं हो रही है ऐसा नहीं यह पीए के कानून के अनदर चौबीस घंटे के अंदर ही चाहते भी नहीं, बडला भी नहीं, जिसको भी पुलिस पकरती है, उसको 24 घंटे में सक्सम कॉर्ट के नियाई कधिकारी के सामने पेस करने का प्रोविजन है, सिर्फ बदल इतना है कि CRPC के अंदर 14 दिन की रिमांड होती है, यहां 30 दिन की रिमांड होती है, क्योंकि जिस तर की कॉंप्लेक्स जटिल गुना की जांच, एनाईये टो करनी होती है, इसमें बहुत सारे डाइमेंशन जुड़े हुए थे, इंटरनेशनल लिंकिंग भी जुड़ी हुए थे, कॉंप्यूटर भी इसके अनालिसिस करने होते हैं, मनेवर कई बार फेक करन्सी के केस होते है, तो उसको अन्य जगों पे भी ले जाकर जांच करनी पड़ती है, तो इसलिए 14 दिन की जगे उसकी रिमान का अवधीत 30 दिन का है, बाकी उसको तो 24 गंटे में जज़ के सामने पेस करना ही है, और इस 30 दिन भी मैं नहीं लाया था, मैं नहीं लाया हूँ, स्रीमान चीदंब जिकर किया कि अमरवा के केस में सब पुलीस को बदनाम करना बहुत सडल होता है, एक टाइटल बना दिया, यहां बोले कि चार लोग इतने निर्दोस चार लोग इतने समय जहल में रहे, कौन जिम्मेदार है, कौन जिम्मेदार है, आप अभी UAPA को छोड़ दो, CRPC के इंद किसी को पकड़ते हो, और वो अगर निर्दोस चूट जाता है, तो कौन जिम्मेदार है, मैं पूछना चाहता हूँ, जो मुझे सवाल पूछते हैं, उनको पूछना चाहता है, तो CRPC भी अबोलीस कर दे दादा, तो CRPC भी अबोलीस कर दे, लॉलेस्नेस कर दे देश में, हर कानून के अंदर संभावना रहती है, मानेवर, जब उसको न्याय तो उसी को कहते हैं, पूलीस लेकर गए, उसको सजा नहीं करते हम, न्याय कि इसको कहते है, पूलीस अपना पक्स अदालत के सामने रखती है, अपरादी अपना पक्स रखता है, अदालत को लगता है कि नि पुल्स कर दो तो फिर पी आर्फी से को भी एपिलिंस कर दीचे सब पुलीस की देस्षतार क्या सदबावना सब्सक्राइब क्या जरूरत है पुलीस की देश में कि प्रकार के विशतार व्यक्या जा रहा है इस संसत के अंदर मानेवर मैं कहना चाहता हूं यह अमरों के केस में 14 लोगों को पकड़ा गया दस लोगों को खिलाब एसे एविडन्स नहीं है इसलिए उनका बेल हुआ है वो भी एणाय ने विरोध disturb किया है इसलिए नहीं हुआ है है कि कि उसकी कश्टडी की जरूरत नियूंत को ट्विस्ट करकर जनता में क्या संदेश सरना उसके साथ मेरी तो समझ में नहीं आता माने बाद और एक कमजोर भी जंज था इसलिए चलान न करा है हमने चलान करना एन ये ने उचित नहीं समझा है चलान करते तो साहथ न होता तो यहीं बताता है कि अना ये की प्रक्रिया चितनी नहाई है अभी एक कहा गाया मुहमत जावेद साफ की और से कि बड़न ओप प्रूफ विक्टिम पर अपरादी पर है बड़न ओप प्रूफ अपरादी पर नहीं है रेकोर्ड क्लियर रहे न चाहिए बड़न ओप प्रूफ आज भी एना ये के उपर है और इसको हम इस बिल में संसोधन की कोई बात लेकर नहीं आए है अपरादी को सिद्ध करने की जिम्मेदारी अपर न ये की है मनेवर मनिस तिवारी जिने आइटी एक्स के सेशन 66 एप को पड़ा अब उन्होंने 66 एप के क्लॉस बी को बताया वो बड़े विद्वान वकिल है मगर क्लॉस ए बताना भूल गई उन्होंने का मेरे कॉम्पूटर में कोई गुश सकता है आपके कॉम्पूटर में भी कोई गुश सकता है इन्होंने 66 एप और क्लॉस भी बताया 66 एप और क्लॉस ए नहीं बताया जो मैं बताता हूँ कोई भी व्यक्ति computer resource के दुरूपयोग से भारत की एक्ता और अखंडत्या अठ्वा लोगों की सुरक्षा को आतंकवाद के द्वारा खत्रा उत्पन करता है ऐसे सक्स को computer का जबती करकर इसके अंदर के material को जहाचा जाएगा अब यह सारा वड़े पड़े कि मेरे computer में गुश जाएगे यहां हमारे वर भी आहत्रत बुले इंके computer में गुश जाएगे मगर वह terrorism करोगे तो घुशी जाएगे क्यों ना गुश है जो terrorism करेगा इसके computer में पुलिस जरूर गुश जाएगे मान्यवर और गुशना चाहिए पुलिस जरूर इसका duty है मान्यवर हम बातों को इस प्रकार से रख से हैं जिसे पूड़े देश के अंदर एक प्रिस्वर की भ्रांती खड़ी हो कि जाने क्या चल रहा है कि इस प्रकार का लोगों को परिशानी करने वाला कानून हम लेकर आये हैं मगर मैं बताना चाहता हूं मैं इनको भी आस्वस करना चाहता है कि कानून क्यवल और क्यवल terrorism को खतम करने के लिए है भारत के जीरोट के पास को इसका दूरूपयों कभी जो करना ना करना चाहिए ना हम करेंगे और मैं तो कहता हूं कि जो आये सब सत्ता में सबने मर्यादायरशनी चे और मैं इसकी मिमान सामें नहीं जाता है दूरुपयों किसने करें और कितने करें वर्ना कहेंगे फॉलिटिकल जवाब दिया एक सुप्रिया सुले जी ने कहा कि सुशियलिस्ट को सामाजी कर्मी को टेरिस्ट या उग्रवादी नहीं मनना जाए सुप्रिया जी आपके माध्यम समय सुप्रिया जी को विनम्रता के साथ कहना चाहता हूं कि इस देश में बहुत समाजीवन के अंदर काम करने वरे लोग सन्मान के साथ काम करें करोरों की संक्या में पुलिस को कोई सौख नहीं उनको पकड़ने जा मगर अर्बन मावविजम के लिए जो काम करते हैं उनके प्रती हमारी जहरा भी संवेद्ना नहीं रखे और सुप्रियादी को मैं बताना चाहता हूं आपके माध्यम से मनने वर इवामपंठी उग्रवाद शुरुवात में एक वहिचारिक अंदोलन माना जाता था जिसने देश के हजारों लोगों की जान दी वांपथी उग्रबात को फिलाने वाले लोगों के लिए हमारी सरकार के मन में जर्रा भी दया नहीं है हम कठोर साथ के साथ सारे जो चोला पहनते हैं वैचारी कांदोलन का और बढ़ावा देते हैं वामपंथी उग्रवात को उनको रोकना पड़े अनपड लोगों को अबूर लोगों को गरीब लोगों को गुम्राह करकर हाथ में बंदुके पकड़ाना अपने उद्येश का उल कार्ति चिदमरम जी ने कहा कि वे कितने लोगों को सजा हुई सजा नहीं होती तो कानून हटा देना चाहिए महने पर मैं आपके माद्यम से कार्ति चिदमरम जी को कहना चाहता हूं कि सजा तो 302 में भी नहीं होती है कई बारा जो मानववत का गुना है मानववत्या का गुना है उसमें भी सजा कम ही होती है क्योंकि हमारी नाइक प्रक्रिया के अंदर एक सिद्धान्ट है कि 100-2 भले छुट जाए एक निर्दोस को सजा नहीं होनी चाहिए यह सिद्धान्ट को मैं ने सुटा रहा है तो कई बार कई लोग छूट जाते परसेंटेज कम होता है तो क्या 302 भी एबोलिस कर देंगे चोरी नहीं रुकती है क्योंकि चोरी का कानून भी फ़लोगा है वो भी निकाल दो है कि इस तरह से इसकी मिमान सहा नहीं हो सकते हैं वहम घंभीरता के साथ सरकार कानून लेकर आखी है जो स्पर और में इतना ही जखेतना ही कहना चाहता हूं, कि एजो पिम्म्राइड काר मेरे साहती है और मैं आये हैं आपके समख इस सदन के सामने आये हैं, यह समय के अंतराल में आतंकवादियों और आतंकवादी संगठनों है, जो हमारी एजंसियां हैं, उससे आगे चार कदम के हैं, एक कानून हमारी एजन्सी को उनसे चार कदम आगे रखने का प्रयास है और मैं मानता हूं नहीं कि आपका नाम तो वरोबर अधीर है मानेवर सासन की फर्द है कि जो एजेंसिया देश की सुरक्षा के लिए देश की जनता की सुरक्षा के लिए देश की सिमाओ की सुरक्षा के लिए काम करती है उनको दंत विहिन कानून न दे उनको मजबूत कानून दे जिनके आधार पर वो आतनकवास को खत्म कर सके अता मैं इतना ही कहना चाहता हूँ इस बात पर सभी लोगों ने सदन में एक मत करने से दुनिया में देश में और विशेश आतनकवादियों के ग्रूपों के अंदर बहुत अच्छा मेसेज जाएगा मैं अपील करता हूँ सभी इसका समर्थन करे और बिलको शर्वान मत चाह करने सकता हूदों लुड'T करता हूब इसका सततीन देशी कता सKayतर बें द्यून